ये देखिए गाइस, यम्मी टेस्टी बनाने जा रहे हैं रोटी के समोसे। तो देखना चाहेंगे आप लोग कैसे बनी है ये रोटी के समोसे, और इतने क्रिस्पी, इतने टेस्टी। गाइस हमको बहुत ज़्यादा एडिटिंग नहीं आती, जिसकी वजह से हम आपको क्रिस्पनेस इसका नहीं सुना सकते हैं। तो देखिए बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी रोटी के समोसे कितने जल्दी बनकर तैयार हैं। बच्चे तो इसको बड़े प्रेम से खाने वाले हैं, क्योंकि ये हमारा इंटरेस्टिंग सा नाश्ता बनकर तैयार होगा। आप इसमें चीज़ वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं, प्रोसेस चीज़, मोज़रेला चीज़, ये सारी चीज़ें भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि कैसे बना रहे हो एवरीवन। आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस आज हम बनाने जा रहे हैं रोटी। ये देखिए हमने चार रोटियां ले ली हैं अपनी, और कुछ मैश्ड आलू ले लिए हैं बॉयल्ड। तो इसमें अब हम ऐड करेंगे हरी धनिया। कुछ बेसिक से चीज़ें यूज़ करेंगे, बहुत ज़्यादा दिक्कत वाली चीज़ें नहीं यूज़ करेंगे जो आप लोगों को मिले नहीं। तो ये देखिए हरी धनिया हम यूज़ करेंगे। आप चाहें तो इसमें और भी चीज़ें यूज़ कर सकते हैं, मोज़रेला चीज़ वगैरह। तो ये देखिए अब हम इसमें ऐड करेंगे चाट मसाला, अपने स्वाद के अनुसार नमक। हमने हरी मिर्च नहीं यूज़ करी है, ना ही लाल मिर्च यूज़ करी है। तो आप, हम सिर्फ और सिर्फ स्वाद के लिए थोड़ी सी चिली फ्लेक्स यूज़ कर रहे हैं। आप चाहें तो हरी मिर्च, लाल मिर्च ऐड कर सकते हैं अगर बड़े लोगों के लिए बना रहे हैं, क्योंकि हम बच्चों के लिए बना रहे हैं। ये सारे नाश्ते लगभग लगभग बच्चे ही प्रेम से खाते हैं। तो ये देखिए गरम मसाला थोड़ा सा, और ये टिफ़िन के लिए भी बहुत अच्छा है क्योंकि बारह से तेरह घंटे आराम से ये क्रिस्पी रहता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। वैसे तो ये चौबीस घंटे भी क्रिस्पी रहता है, मगर गारंटी है कि बारह से तेरह घंटे बहुत अच्छे से क्रिस्पी रहेगा, क्योंकि इसमें आलू रहता है ना, इस वजह से थोड़ा मॉइस्चर हो जा हो सकता है। तो चलिए उसको हम रखते हैं साइड में। अब हम बनाते हैं अपने आटे की स्लरी। तो इसमें हम तीन स्पून के करीब आटा ले लेंगे। आप चाहें मैदा या फिर बेसन भी ले सकते हैं। तो इसमें थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा पानी करके ऐड करेंगे और इसकी बना लेंगे लिक्विड। बहुत ज़्यादा लिक्विड ही नहीं, बहुत ज़्यादा थिक नहीं, सेमी थिक बना लेंगे हम अपनी स्लरी घोल। और चलिए देखते हैं अब रोटी के साथ क्या करना है। तो रोट ले लेंगे नाइफ़, आपके पास पिज़्ज़ा कटर हो तो आप भी ले ले सकते हैं वो भी। तो बीच सेंटर में रखेंगे और हाफ कट कर देंगे, बिल्कुल अलग नहीं करना है, यानी एक तिहाई भाग हमें अलग करना है। हाफ सेंटर में रख करके ऐसे अलग कर देना। तो इसी तरह से हम सारी की सारी कट कर लेंगे। तो ये देखिए कट कर लिया है। अब हमने जैसा कि बताया था कि हम बच्चों के लिए बना रहे हैं, तो ये हम डालेंगे इस पर टोमेटो सॉस। आप अगर बड़ों के लिए बनाना चाह रहे हैं तो आप शेजवान चटनी, चिली सॉस या फिर रेड चिली सॉस, ये सॉसेस यूज़ कर सकते हैं। अगर कुछ भी नहीं है तो आप हरी धनिया की तीखी चटपटी चटनी बना करके यूज़ कर सकते हैं। तो इसी तरह से सारे पे हम लगा देंगे। तो देखिए कुछ भी नहीं करना है, सारी की सारी रोटी में हमें ये लगा देना है अपनी चटनी, जो भी लगानी चाहें आप। और उसके बाद में हम ले लेंगे आलू का थोड़ा सा बैटर जो हमने बना करके रखा है, बस उसी आलू का हम बैटर ले लेंगे और इस पर हम थोड़ा सा बैटर रखेंगे, ठीक है, और इसको हम फैला लेंगे। ये हमें तिकोने फैलाना है, जैसे ट्रायंगल होता है तो उसी तरह से हमें इसे फैलाना है। और इस तरह से देखिए एक फोल्ड कर देना है और ये होगा दूसरा फोल्ड, देख सकते हैं ये गाइस, ये है दूसरा फोल्ड और इसी तरह से ये चौथा फोल्ड। तो इसी तरह से सारे फोल्ड हमें बना देने हैं। और जो स्लरी हमने बना करके रखी थी उसी से हमको अब इसे चिपका देना है, जिससे कि फ्राई के टाइम पर इसकी स्टफिंग वो भी ना निकले और जो ये हमने परत लगाई हुई है तो ये भी ना निकले। तो इसीलिए हमको ये सारा का सारा कुछ चिपका देना है अच्छे से। ये देख सकते हैं गाइस, इस तरह से हमें इसे चिपकाना है। ये देख सकते हैं अच्छे से लगा करके अच्छे से चिपका देना है। मगर वीडियो छोड़कर मत जाइएगा, क्योंकि इसे फ्राई कैसे करना है वो भी हम दिखाएंगे। ऐसे ही अगर फ्राई करेंगे आप तो फिर आलू की स्टफिंग निकल जाएगी। तो आप देखते रहिए कि हमें कैसे करना है। तो ये देखिए गाइस, ऐसे ही सारी बना लेंगे हम। ये दूसरी देख सकते हैं, उसी तरह से ये देखिए इस तरह से फोल्ड करेंगे ट्रायंगल में रख करके, फिर इसको इस तरह से फोल्ड किया तो ये सारी तरफ से कवर हो जाएगा, बिल्कुल भी खुलेगा नहीं। और जहाँ पर खुला हो रहेगा वहाँ पर हम स्लरी लगा देंगे। ये देखिए इस तरह से आटे का घोल इसे अच्छे से लगा करके हम चिपका देंगे। ये देख सकते हैं गाइस। और अब इसे इसी तरह से हम सारे के सारे बना करके इसे रख लेंगे। मगर छोड़कर मत जाइएगा, ये इस तरह से नहीं चिपकेगा। तो देखिएगा पूरी वीडियो। ये देखिए सारे के सारे बन करके तैयार हैं। तो चलिए करते हैं इनको फ्राई। तो आप देखते रहिएगा इसमें हमें क्या करना है। तो वो जो स्लरी हमने बना करके रखी थी बस उसे हमें इसी तरह से लगा देना है अपनी स्टफिंग के ऊपर, ठीक है। पूरा इसका जो मुंह होता है उसे हम इस आटे, आटे के घोल की तरह से बंद कर देंगे, जिसकी वजह से ये जो इसकी स्टफिंग है वो बाहर नहीं निकलेगी, अच्छे से चिपक जाएगी। तो ये देख सकते हैं, चलिए इसको करते हैं हम फ्राई। एक बात और गाइस, अगर हम कोई भी चीज़ ज़्यादा क्रिस्पी चाहते हैं तो कोशिश हमें यह करनी चाहिए कि बहुत धीमी नहीं तो बहुत तेज़ नहीं, मतलब धीमी फ्लेम पर इसको हमें कुक करना चाहिए, जिसकी वजह से हमारी चीज़ें क्रिस्पी बन सके। तो जितना क्रिस्पी आपको चाहिए उतनी धीमी फ्लेम करनी पड़ेगी। तो ये देखिए हमने मीडियम फ्लेम कर दी है धीमी, और इसको हम ऐसे फ्राई कर लेंगे उलटते पलटते। तो ये देख सकते हैं गाइस, इस तरह से उलटते पलटते आप फ्राई कर लें, बिल्कुल भी स्टफिंग बाहर नहीं आएगी, एकदम गारंटी है हमारी। इस तरह का नाश्ता आपने नहीं देखा होगा कि इतनी जल्दी और इतना यम्मी नाश्ता बनकर तैयार हो जाए। बच्चों के लिए तो बहुत हेल्दी, क्योंकि आप इसमें वेजिटेबल्स भी ऐड कर सकते हैं और पनीर है, प्रोसेस चीज़ वगैरह है, ये चीज़ें भी ऐड कर सकते हैं, तो बच्चे खुश होकर खाएंगे। तो देखिए फ्राई हो चुके हैं हमारे, अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं। तो देखिए गाइस, इस तरह से हम निकाल देंगे। अब फ्राई होने के बाद सारे के सारे निकाल देंगे। तो ये देखिए हमारी बन कर के तैयार है यम्मी टेस्टी रोटियों से बने हुए समोसे। तो अगर हमारी ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो या आपके लिए हेल्पफुल रही हो किसी चीज़ के लिए, तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। तो बस कमेंट करके ज़रूर हमें ये बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye.